नमस्कार, स्वागत है एक नई वीडियो में। 20 दिसंबर को Nifty, Nifty क्या Bank Nifty सारे सेक्टर्स में स्मॉल कैप, मिड कैप सब में इतनी भयानक सेलिंग आई, profit booking आई, किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। अब सब रीज़न ढूँढने में लगे हैं कि क्यों इतनी profit booking आई। आ, मुझे भी रीज़न नहीं पता, सबका अपना गेस वर्क चल रहा है। कोई कह रहा है कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं इसीलिए, कोई कह रहा है कि profit booking बढ़ रही है, कोई कह रहा है कि रेड सी में पायरेट्स का हमला बढ़ गया है। आ, हो सकता है कि अमेरिका यमन पे एक्शन करे, बट उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसका किसी की किसी भी कंट्री के इकोनॉमी पर। हाँ, क्रूड के प्राइस थोड़े से बहुत उछल रहे हैं, बट फिर भी उतने नहीं उछल रहे। अगर आप क्रूड के प्राइस देखो तो उसमें कितना जंप आया है, मात्र एक परसेंट से भी कम का जंप आया है, अभी भी अस्सी डॉलर के नीचे है, ऐसा सिग्निफिकेंट जंप नहीं आया है। यूएस के मार्केट में भी profit booking नहीं है, ठीक ठीक ओपनिंग हुई है, तो अभी सिर्फ गैस वर्क है, कुछ भी ऐसा नहीं हो सकता, सिर्फ एक profit booking हो। तो Nifty फिफ्टी ने आज इक्कीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर काफ़ी देर कंसोलिडेट करने की कोशिश की, लेकिन हमने कल के वीडियो में देखा था कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग resistance है इक्कीस हज़ार पाँच सौ पे, उसके ऊपर तो क्लोज नहीं होगा, वैसा ही हुआ, नीचे आया। पर मेरा एक्सपेक्टेशन था कि इक्कीस हज़ार चार सौ पचास से चार सौ के आसपास क्लोज होगा। एक बार जो profit booking आई एक बजे के आसपास, उसके बाद तो उसने रुकी नहीं, बीच बीच के चंग में थोड़े से हिचकोले जरूर खाए और सबसे नीचे जाके क्लोज हुआ इक्कीस हज़ार एक सौ पचास। तीन सौ तीन पॉइंट का डिफरेंस है, मैसिव डिफरेंस है। लेकिन अगेन जिस हिसाब से Nifty ऊपर गया था, थोड़ा सा हिच खोले, थोड़े से सेटबैक्स आते रहते हैं, थोड़े से पुशबैक आते रहते हैं। आपको अपने स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल स्टॉक्स में बने रहना है, डटे रहना है, जिसमें आपकी एनालिसिस ठीक हो। ये री एंट्री का भी मौका होता है। अगर आपका funda stocks, fundamentally strong stock एक अच्छे लेवल पे आ गया है, आप करो रीबाइंग। हमने कल Nifty आईटी में भी देखा था, उसको भी आज देखेंगे कि री एंट्री का जो हमारा कॉन्सेप्ट था लास्ट टाइम वो कैसा रहा। तो देख लेते हैं सबसे पहले Nifty का चार्ट। Nifty का चार्ट आप देखोगे क्लियरली एक बहुत ही बड़ी कैंडल थी, लेकिन अगर आप ये देखो तो एक, एक इस लेवल पर एक resistance है, यहाँ पर आप देखो तो एक resistance है, तो इक्कीस हज़ार पे एक resistance है। हो सकता है कि कल फिर इक्कीस हज़ार को टच कर ले। देखिए क्या है, आज डे वन था, जो मार्केट में एक्टिव था उसने अपनी profit booking की, पैनिक देखते हुए सेलिंग की। अब आप एक सेकंड कैटेगरी के यूज़र्स होते हैं जो दिन भर कैंडल खोल के नहीं बैठते, चार्ट खोल के नहीं बैठते, उन्होंने आज की सेलिंग देखी होगी, वो क-, वो आज अपने ऑर्डर्स प्लेस कर देंगे, जीटीटी ऑर्डर्स या ओवरनाइट ऑर्डर्स, या फिर कल बुकिंग करेंगे आज के एनालिसिस के बेसिस पर कि अपने जो बचे खुचे प्रॉफिट हैं वो निकाले। हो सकता है उनके, अ, बीस परसेंट के प्रॉफिट हो, हो सकता है कि पाँच परसेंट उड़ गया है, दस परसेंट उड़ गया है, अभी कुछ पाँच सात परसेंट बच गया है, तो वो चाहेंगे कि जो बचा खुचा पाँच सात परसेंट है इसको वो निकाल लें। इस चक्कर में वो कल फिर सेलिंग करेंगे, सेल ऑर्डर्स लगेंगे तो इक्कीस हज़ार टच होने के पूरे चांस है। तो फर्स्ट डे तो बुकिंग profit booking आती है, सेकंड डे भी आती है, बट कल सेकंड डे Nifty की एक्सपायरी भी है, तो Option Chain भी देख लेंगे, सपोर्ट देख लेंगे कहाँ आते हैं। पर मार्केट क्लोज होने के पास पास फिर से एक बाइंग आ सकती है। अगर इक्कीस हज़ार पे मार्केट आ गया तो एक अच्छा लेवल हो जाएगा वो बाइंग का। Option Chain देख लेते हैं। Option Chain अगर आप देखो तो फिलहाल मार्केट कहाँ क्लोज हुआ, इक्कीस हज़ार एक सौ पचास पे। तो अब इसके resistance देखिए इक्कीस हज़ार दो सौ पे भी डेवलप हो गया है, इक्कीस हज़ार ढाई सौ, इक्कीस हज़ार तीन सौ सब पे resistance बिल्ड होना शुरू हो गया है। लेकिन आप देखिए ऑप्शन राइटर्स को इक्कीस हज़ार चार सौ पे दो लाख नौ हज़ार, लेकिन असली गेम है कहाँ, इक्कीस हज़ार पाँच। यहाँ और पोजीशन बिल्ड हो गई है तीन लाख बयालीस हज़ार ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पे, जिसमें एक लाख सोलह हज़ार तो आज ही ऐड हुआ है। ऐड हुआ है तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग resistance है, तो इक्कीस हज़ार पाँच सौ हमको पता ही है। अब हमको ढूंढना है कि सपोर्ट कहाँ है। तो आप देखिए सपोर्ट साइड में आप पुट राइटर्स पुट साइड में आइए तो इक्कीस हज़ार पे सपोर्ट है एक लाख अड़सठ हज़ार का। यही सबसे बड़ा नज, सपोर्ट resistance सॉरी सपोर्ट नज़र आ रहा है। तो इक्कीस हज़ार एक, एक सॉलिड पॉइंट होगा, उसके नीचे सीधा हमको बीस हज़ार आठ सौ। तो जिस हिसाब से आज <laughs> चार सौ पॉइंट ऊपर नीचे हुआ है, उस तरीके से कल भी अगर हुआ तो बीस हज़ार आठ सौ भी जाएगा। बट अगेन मेरा ऐसा यकीन है कि इक्कीस हज़ार के नीचे एक बार को जरूर जाएगा, लेकिन वहाँ पे बाइंग आ जाएगी, उसके ऊपर भी जा सकता है। ये री एंट्री के भी मौके भी देता है इस तरह का मार्केट। अगर आप एफ I D I का डेटा देखोगे तो एफ I I's ने आज नेट जो उनका परचेज सेल था वो एक हज़ार तीन सौ बाईस करोड़ यानी तेरह सौ करोड़ की सेलिंग थी, लेकिन उनका जो अमाउंट था वो भी ज़्यादा था। उन्होंने उन्नीस हज़ार की बाइंग की और बीस हज़ार पाँच सौ करोड़ की सेलिंग की। तो नेट नेगेटिव में है, लेकिन अमाउंट भी बढ़ा है। अगर आप कल परसों देखो तो ग्यारह हज़ार ग्यारह हज़ार की रेंज में था, आज उन्नीस बीस इसमें आ गया। उस तरफ आप डी आईज़ को देखिए, डी आईज़ ने सोलह हज़ार एक सौ चौरानवे करोड़ की बाइंग की और ग्यारह हज़ार की सेलिंग की, तो नेट ऑलमोस्ट चार हज़ार सात सौ करोड़ की बाइंग थी इनकी। याद रखिए नेट पोजीशन से। आज एफ पी ओ भी आए थे, उसमें कुछ उसमें भी बाइंग थी, कुछ ब्लॉक ट्रेड भी थे, ब्लॉक डील्स थी, लार्ज डील्स थी, उनमें भी कुछ डेटा होगा तो वहाँ से भी कुछ डेटा यहाँ पर ज़रूर आया है। तो अगेन हमने Option Chain में देख लिया, इक्कीस हज़ार पे हमको एक सबसे नियर सपोर्ट है, उसके बाद बीस हज़ार आठ सौ पे resistance लेवल हर सौ पर है, बट इक्कीस हज़ार चार सौ और इक्कीस हज़ार पाँच सौ पे बहुत ही सॉलिड resistance है, तो मार्केट इसको ज़रूर सपोर्ट करेगा। Nifty बैंक को देखिए, Nifty बैंक में भी एक सेलिंग आई थी, वो अपने सपोर्ट के पास आ चुका है, अब देखना है आगे कैसे होगा। लेकिन अगर आप स्टॉक्स देखो जो इंडेक्स आपके फेवरेट हैं, Nifty पीएसयू बैंक्स, जितना ऊंचे ऊंचे गए थे आज उतनी बड़ी सेलिंग आई, चार परसेंट का इसमें डिक्लाइन था। अभी भी सपोर्ट थोड़ा सा नीचे है, तो हो सकता है कि थोड़ी कल सेलिंग और भी इसमें आए। इसके बाद देखिए Nifty मिड कैप हंड्रेड इसमें भी आई। देखिए इस तरह की सेलिंग इसमें कोई पहली बार नहीं आई है। अगर आप देखो तो यहाँ भी आई थी, उसके बाद कंसोलिडेट किया, फिर नीचे जरूर सेलिंग आ गई, लेकिन फिर ऊपर।
तो हो सकता है कि कल थोड़ा सा और नीचे जाए, फिर कंसल्ट करे और फिर अपने नेक्स्ट मूव के लिए रेडी है। कभी भी कुछ सीधा ऊपर नहीं जाता। आप देखो हर जगह बीच बीच में profit booking selling आती रहती है, कुछ भी स्ट्रेट फॉरवर्ड ऊपर नहीं जाता। तो ये अभी आपको ये छोटे ब्लिप्स दिख रहे हैं, जब आगे के चल के आप ऊपर चले जाओगे तो ये भी आपको छोटा ब्लिप दिखाई देगा। Nifty स्मॉल कैप देख लीजिए, सेम कहानी जो Nifty मिड कैप में थी, इसमें भी profit booking आई, ये भी साढ़े तीन परसेंट से भी ऊपर का सेलिंग थी। सेलिंग ये देखिए बीच बीच में सेलिंग आ चुकी है, सेलिंग आएगी कंसोलिडेट ऊपर, सेलिंग कंसोलिडेट ऊपर, तो आपको भी वेट करना है। हाँ, लेकिन किसमें, अंधाधुंध किसी में नहीं, स्टॉक बाइंग आपको करनी है ध्यान से। कुछ एनालिसिस की थी हमने, उसमें देख लेते हैं। Nifty IT सबसे पहले देख लेते हैं हम। Nifty IT हमने क्या डिस-, क्या डिस्कस किया था इसमें, इसमें बन रहा था हमारा इवनिंग स्टार। देखिए कैसे एक, एक रेड, एक बड़ी सी green candle, doji, red candle, और आज Nifty IT था नीचे 1.7%, 2% ऑल में। कल यूएस में एक्सेंचर के रिजल्ट्स पब्लिश हुए थे। अब एक्सेंचर के रिजल्ट्स मैंने भी देखे, बहुत बहुत डिटेल में नहीं देखे, क्विकली देखे, बट उन्होंने अपनी Q2 की गाइडेंस, नेक्स्ट क्वार्टर की गाइडेंस जो है वो उन्होंने कम कर दी है। अब जब उन्होंने अपनी गाइडेंस कम कर दी है तो मुझे तो ऐसा कुछ दिखा नहीं ट्रिगरिंग मोमेंट जिससे स्टॉक ऊपर जाए। अभी उन्होंने अपनी कमेंट्री में भी बोला है ऐसा कि बहुत क्लैरिटी नहीं दिख रही है, और जब तक, जब तक एक्चुअली कंपनीज रेट कट अपनी आंखों से देखने लगती है, अभी तो देखिए रेट कट की सिर्फ बात हो रही, जब तक रेट कट अपनी आंख से देखने लगती है तब तक स्पेंडिंग नहीं आएगी और तब तक थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं था Nifty IT के लिए। तो म-, अ, शुरुआत में जब IT ऊपर था 1%, अ, मेरे को समझ नहीं आया कि शायद मैंने कुछ गलत रीड किया है, लेकिन मार्केट ने दिखाया कि खाली वो एक, अ, फेक ऊपर है और जब सेलिंग आई तो वापस नीचे आ गया। यही कहानी हमने ITBeeS के साथ की थी कि वो 36 के आसपास आएगा। ये एक बहुत ही परफेक्ट पोजीशन है नई एंट्री की। यहाँ पे देखिए सपोर्ट भी है, तो आप कल थोड़ा सा और नीचे आपको 36 पे मिल जाए तो अगर आप IT index के साथ जाना चाहते हो, IT ETF के साथ जाना चाहते हो, तो आप इसमें ज़रूर, अ, प्ले कर सकते हो। याद रखिएगा कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ एक एक्सरसाइज है सपोर्ट और रेजिस्टेंस ढूंढने की। Voltas को कल हमने डिस्कस किया था। देखिए Voltas को डिस्कस करने का पॉइंट क्या था कि इसने अपने जो स्मॉलर रेजिस्टेंस है उसको इसने ब्रीच कर दिया वॉल्यूम के साथ। आज भी एक टाइम ये 8-10% ऊपर चल रहा था, लेकिन जिस हिसाब से सेलिंग आई Voltas को भी नहीं भाई, बट अभी भी ये ऊपर जा सकता है। याद रखिए हम Voltas को देख रहे हैं वीकली चार्ट के बेसिस पर। देखिए ये रेजिस्टेंस, ये जो लोअर्स का, अ, अ, लोअर था L1, ये इसके ऊपर, L2 इसके ऊपर था, और जो अगला लो था वो इसके भी हाई था, यानी जो इसका सपोर्ट है वो धीरे-धीरे ऊपर खिसक रहा है। अब वीकली बेसिस पर इसको ये ब्रीच करना है। याद रखिए अभी वीक में 3 ही दिन हुए हैं, अभी 2 दिन का गेम बाकी है। तो अगर वीकली बेसिस पे ये इसके ऊपर क्लोज हो जाता है इस तरीके से, तो एक प-, बहुत ही परफेक्ट अपॉर्चुनिटी होगी। या तो आप तब बाय करो या जब रिटेस्ट करके फिर ऊपर की, ऊपर की तरफ जब अपनी ज-, नेक्स्ट जर्नी करे तब आपको बाय करना है। याद रखिएगा कि Voltas के रिजल्ट अभी भी अच्छे नहीं है, बट चार्ट में पॉजिटिव मूवमेंट दिख रहा है। हो सकता है कि कुछ इस तरह के पैरेलल चैनल में भी चले।
सोच समझ के इन्वेस्ट करना है। देखिए पैसा है आपका, इन्वेस्ट करना है आपका। तो टाटा ग्रुप की कंपनीज है, उसमें आपको देखना है। इसके अलावा Reliance, Reliance से भी आज जब मार्केट में सेलिंग आई तो Reliance से में भी क्यों नहीं सेलिंग आएगी। हमने कल डिस्कस किया था कि अगर आपका टारगेट जो है रिसेंटली, ये देखिए ये हाई टच किया था, यहाँ पे एक क्लियरली एक रेजिस्टेंस था, तो अगर आपका दस, आपका बारह परसेंट से पंद्रह परसेंट के बीच में आपने इस ट्रेड में बनाया होगा, अगर आपका टारगेट पूरा हो गया है तो आपको करना चाहिए क्विट। अभी भी देखिए आज भले ही दो परसेंट नीचे आ गया, तब भी दस परसेंट का गेन है। अगर आपका टारगेट दस परसेंट था short term में तो आपको क्विट करना चाहिए, अपना प्रॉफिट जो है वो बुक करना चाहिए। अगर आप प्रॉफिट बुक नहीं करोगे तो आप फिर अगले स्टॉक्स में कहाँ से पैसे लाओगे? पैसों की वो तो है नहीं, बैंक तो है नहीं ना, हमारे पैसों का पेड़ है कि कोई आके हमको पैसा दे रहा है। तो बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, फिर उस सेलिंग को यूज़ करके नेक्स्ट फर्दर बाइंग करनी है। तो अगर आपका टारगेट मीट हो गया है Reliance का तो अभी भी आपको प्रॉफिट बुक करनी है, अगर short term पे आपका यही व्यू है तो। केफिनटेक, केफिनटेक में एक अच्छी खासी सेलिंग आई। केफिनटेक उन कुछ स्टॉक्स में था जिसमें मैंने आज बाइंग की है। बहुत सारे ऑर्डर्स प्लेस किए थे मैंने, मैंने आज काफ़ी बाइंग की, लेकिन बहुत सारे ऑर्डर्स मेरे एग्जीक्यूट ही नहीं हुए। वो उस, क्योंकि स्टॉक उस पॉइंट पे टच कर, टच किया और टच करते ही वो तुरंत ही ऊपर चला गया, वो वहाँ पर एग्जिस्ट ही नहीं किया। तो लेकिन केफिनटेक में एक अच्छी, एक इस एक लेवल का सपोर्ट दिख रहा है हमको यहाँ पर, एक अगला सपोर्ट हमको यहाँ दिख रहा है, तो इसके बीच में आप फर्दर बाइंग कर सकते हो। अगर केफिनटेक को स्क्रॉल करो तो इसने ऐसी ट्रेडिशन दिखाया, देखिए हल्का सा नीचे ऊपर, फिर जाएगा, फिर हल्का सा नीचे, फिर हल्का सा, फिर देखिए profit booking, profit booking. तो हर बार ये ऊपर जाता है, अपना इस तरह से एक प्लेटफॉर्म बना लेता है, हर बार एक हल्का सा छोटा सा प्लेटफॉर्म बनाता है, फिर ऊपर जाता है। ये भी प्लेटफॉर्म बनाया था, इसके बाद ऊपर गया, बेसिकली पोल फ्लैग टाइप का पैटर्न था ये। तो फिर ये ऊपर जाके सस्टेन नहीं किया, नीचे आया। अगर ये इस फिर इस पैटर्न में फिट होता है, और केफिनटेक, कैम्प्स, ये बहुत लॉन्ग टर्म के गेम है। अगर आपका इसमें बिलीफ है तो आप इसमें बिल्कुल करना। मैंने केफिनटेक में आज बाइंग की, ये कुछ चुनिंदा स्टॉक्स में था। इसके अलावा और भी कुछ स्टॉक्स थे लेकिन मैं उसमें बाय लिटरली कर नहीं पाया, मेरे ऑर्डर प्लेस नहीं हुए। जैसे आप Affle India देखोगे तो Affle India एक बार के लिए देखिए ग्यारह सौ पे आ गया था, बहुत ही अच्छा लेवल था। क्यों? क्योंकि देखिए सपोर्ट है यहाँ पे, क्लियरली दिख रहा है। वो आज नहीं कल भी नीचे आएगा, इस पॉइंट पे आएगा तो बिल्कुल बाइंग करना बनता है, लेकिन ऑर्डर एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ, ये बहुत ही शार्पली ऊपर निकल गया, मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ। इसी तरीके से सोना कॉमस्टार यानी सोना बी एल डब्ल्यू प्रिसीजन, इसमें मैंने ऑर्डर प्लेस किया था पर ये एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ। इसके अलावा और भी कुछ थे, शायद वीआईपी भी था, वीआईपी इंडस्ट्रीज पाँच सौ नब्बे पे बहुत अच्छा सपोर्ट है, यहाँ भी मेरे ऑर्डर बाय नहीं हुआ। इसी तरीके से और भी काफ़ी स्टोर थे। I think Aarti industries का भी था, I think Aarti industries मैंने सेकंड चंक मैंने हाँ आरती इंडस्ट्रीज़ में मैंने सेकंड चंक इन्वेस्ट कर लिया है। देखिए कल भी हमने डिस्कस किया था कि आरती इंडस्ट्रीज़ में आपको मौका मिलेगा तो आपको जाना है।
काफ़ी गैप अप गैप अप होके हुई। हम हमने कल की कैंडल देख के ही बोल लिया था कि एक profit booking आनी तय है। वापस इस इस इसके या तो यहाँ पर या यहाँ पर ज़रूर टेस्ट करने आएगा। अगर आप वीकली बेसिस पे लगाओ इसकी कैंडल्स तो आप क्लियरली देखोगे कि थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि हमको पिक्चर क्लियर हो। अगर आप क्लियरली देखो तो यहाँ पर इसने इसको ब्रीच कर दिया है। एक बार हल्का सा रिटेस्ट करके फिर ये अगले मूवमेंट करेगा इस तरीके से। ये अगर आप नीचे भी देखोगे तो ऐसे ऐसे करके जाता है, ये कोई भी सीधा ऐसा रॉकेट की तरह नीचे नहीं आता है, ना रॉकेट की तरह ऊपर जाता है, हल्का सा अप डाउन चलता रहता है। तो मेरा मानना था कि ये वक्त आ गया है कि नीचे से यही यहाँ से चल चुका है। अगर आप देखोगे इन बॉटम से, तो बॉटम से इसने बत्तीस परसेंट ये ऊपर जा चुका है। तो बत्तीस परसेंट ऊपर जाके अगर profit booking नहीं आई तो फिर क्या करोगे आप? तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी यहाँ पर, मैंने उस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा लिया, आरती इंडस्ट्रीज में मैंने अपना ऑर्डर प्लेस किया। Britannia, Britannia भी एक टाइम बहुत अच्छा ऊपर था। और अगेन मैंने बोला था कि अगर आपका टारगेट पाँच हज़ार रुपये था, पाँच सौ रुपये पर स्टॉक का बेनिफिट है, प्रॉफिट करिए, एग्जिट करिए। ये भी आज अच्छा खासा ऊपर था, लेकिन इसको भी एग्जिट की मार झेलनी पड़ी। मझगांव डॉक, मझगांव डॉक में मैं शायद मेरा ध्यान में नहीं रहा, मैं इसको प्लेस नहीं कर पाया। देखिए मझगांव डॉक को आप डेली हटाइए, वीकली बेसिस पे लगाइए, तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि इस वक्त एक, एक, एक कंसोलिडेशन चल रहा है जहां स्प्रेड चल रहा है। देखिए किस तरीके से मार्केट ऊपर जाता है, फिर कंसोलिडेट करता है, फिर अगले वेट के लिए जाता है, फिर जंप, फिर वेट और फिर जंप। और दिक्कत ये है कि करंटली गवर्नमेंट जो है वो ऑर्डर पे ऑर्डर दी जा रही है। आज भी मझगांव डॉक के पास एक ऑर्डर आया, देखिए मझगांव डॉक ने आज साइन किया है। किसके साथ साइन किया है? Ministry of defence and construction. किसके लिए? छः, छः बनाएगा ये next generation offshore patrol vessels Indian coast guard के लिए। कितने? सोलह सौ करोड़ का है। टर्म एंड कंडीशंस आप देखिए लिखा हुआ है कि टी जीरो जब पहला पेमेंट आएगा उसके इकतालीस मंथ के बाद ये पहला वेसल डिलीवर करेंगे और फिर हर पाँच मंथ के बाद एक डिलीवर करेंगे। टी जीरो क्या है? जब पहला अमाउंट आएगा बायर का। सोलह सौ करोड़ का है। सोलह सौ करोड़ अगेन मझगांव डॉक जैसी कंपनी के लिए कोई बहुत बड़ी वैल्यू नहीं है। इनकी ऑर्डर बुक पचास हज़ार ऑलमोस्ट टच करने को आ रही है। तो अच्छा है, देखिए कंसोलिडेट कर रहा है हल्का सा। अगर आप ध्यान दो तो इस तरह से कुछ पोल फ्लैग बन रहा है। जिस दिन पोल फ्लैग बनेगा उसको बीट करेगा तब भी ऊपर जाएगा। इसके अलावा अगर आप पोल फ्लैग ना देखो तो इस तरह से एक पेंडेंट टाइप का भी आ, पैटर्न बन रहा है, यही इसका ऊपर की तरफ टारगेट होगा। आ, अगर आपका इंटरेस्ट है मझगांव डॉक में, डिफेंस में, अगर आपको लगता है कि करंट गवर्नमेंट रिपीट होगी तो आपको मझगांव डॉक में इंटरेस्ट रखना पड़ेगा। मझगांव डॉक मेरे पास बहुत नीचे के लेवल से है, तो मैं दो सौ परसेंट से ऊपर के रिटर्न पे बैठा हुआ हूँ, तो अगर ये थोड़ा नीचे भी आता है तो मुझे कोई घबराहट होती नहीं है। Archean Chemicals ये भी एक टाइम सात परसेंट ऊपर था, ऑलमोस्ट हमारे जो टारगेट टू था उसको टच कर लिया था। सेम आर्ग्यूमेंट दूंगा, अगर आपका intention profit booking target two था, बुक करिए, निकलिए। अगर आपका लॉन्ग टर्म है, बने रहिए। तो अगर जो इस टारगेट बेस पे ट्रेडिंग करा था, अगर आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया है, गलत किया है, आपको प्रॉफिट बुक करना था। अगर आपका लॉन्ग टर्म व्यू है, बने रहिए।
HDFC Bank जैसे स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स होते हैं, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अभी भी इसके ऊपर की जर्नी तय है, बना हुआ हूँ मैं इसे, मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें। IEX हमने डिस्कस किया था, नहीं आ, इस वन टू को ब्रीच कर लिया, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैंडल आई, अपने नेक्स्ट सपोर्ट के पास चला गया 142 के पास। अब देखते हैं आगे क्या होता है, इसमें चांस नहीं बना। IRCTC, देखिए IRCTC में इवनिंग स्टार पूरा पूरा इवनिंग स्टार बन चुका है, लेकिन जब बुल रन में जब कोई चार्ट होता है ना, तो वो ना वो इवनिंग स्टार देखता है, ना वो मॉर्निंग स्टार देखता है, ना वो कोई कैंडल पैटर्न देखता है। तो क्विकली इस लेवल पर ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी थी। अगर आपका इंटरेस्ट इसमें बना हुआ है तो आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए थी। कन्वर्ट कर लेते हैं हम इसको वीकली बेसिस पे। देखिए तो वीकली बेसिस पे अगर आप एक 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 हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो तो यही इसका रेजिस्टेंस था। बेटर लाइन ड्रॉ करते हैं, एक एक सही हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ ड्रॉ करते हैं तो देखिए इस तरह से यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था, इसके पास आया। अगला रेजिस्टेंस कहाँ मिलेगा आपको? अगला रेजिस्टेंस आपको देखो बहुत ही छोटा लेवल पे आपको यहाँ मिलेगा जहाँ पर ये है अभी। बट याद रखिए ये वीकली कैंडल है, ये डेली कैंडल नहीं है। वीक खत्म होने में दो दिन है, ये कल को इसके ऊपर भी क्लोज हो सकती है। तो ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है, जो कहते हैं ना बाय इन डिप, लेकिन जब डिप मिलेगा तो आप उसमें ऑर्डर प्लेस करने के लिए जिगर चाहिए होता है। देखिए बोलना सबसे आसान काम है, मैं भी आपको बीस मोटिवेशनल बात बता दूंगा, पच्चीस मोटिवेशनल गाने सुना दूंगा, लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता। जो बाय ऑर्डर पे क्लिक करने के लिए, टैप करने के लिए जो हिम्मत होती है वो आपको अपने अंदर से जगानी पड़ेगी, कन्विक्शन आपको आनी पड़ेगी। तो ये एक बाय एंड डिप अपॉर्चुनिटी थी, हो सकता है कल और डिप मिले। अगर आपका व्यू जो है वो काफ़ी लॉन्ग टर्म का है तो आपको डेफिनेटली इसमें इंटरेस्ट होना चाहिए। आप देखो सेम कहानी संसेरा के साथ, रेजिस्टेंस के नीचे आ गया, हज़ार के ऊपर ब्लू टेरिटरी है, इतना आसानी से बीट नहीं होगा। देखिए लास्ट टाइम भी उसने यहाँ पर तकलीफ दी थी, इस बार भी तकलीफ दी। कैंडल अच्छी नहीं बनी है, मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ कि ये कैंडल जो है ये बुलिश एनगल्फिंग नहीं है, बेरिश एनगल्फिंग कैंडल है वॉल्यूम के साथ। कैंडल अच्छी नहीं है, हो सकता है कि अगले रेजिस्टेंस अगले सपोर्ट जो था हमारा 932 के पास भी धीरे धीरे करके आए, लेकिन इसमें क्लियरली पोटेंशियल है। क्रैंक शाफ्ट्स में का बेताज बादशाह है संसेरा इंजीनियरिंग, बहुत अच्छी ऑटो एंसिलरी कंपनी है, डिफेंस में भी पोर्ट्रे कर रही है। अगर आपका इंटरेस्ट हो, डिप ढूंढ रहे हो तो ये डिप आपको कंसिडर करनी चाहिए। तो ये थी आज की एनालिसिस। नए स्टॉक्स हमने बहुत डिस्कस नहीं किए क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स जो हम पहले ही बने हुए थे उसमें अपॉर्चुनिटी थी। कैसी लगी एनालिसिस वीडियो जरूर शेयर करिए, लाइक करिए। ग्रोथ हमारी ऑलमोस्ट <laughs> स्टैग्नेंट हो गई है, तो एक हेल्प करिए एक छोटे चैनल को ग्रो करने में। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।